हे फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ सब्जियों की दो ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो काफ़ी टेस्टी बनके तैयार होती है। चलिए हम देखते हैं किस तरीके से इसे बनाएंगे। यहाँ पे मैंने एक कुकर लिया है, उसे गर्म होने रखा है और उसमें मैं जो एक बाउल लिया है यहाँ पे aloo इस तरीके से छील के काट के डाल दूँगी। ये बड़े साइज़ का एक aloo है। एक बाउल shimla mirch डालेंगे हम और हाफ बाउल जो है gajar डालिए, वन बाउल phool gobi डालिए और टू मीडियम साइज़ के टोमेटोज़ जो है इस तरीके से चॉप करके वो भी आप ऐड कर दीजिए। सब्जियों के स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे हम और इसमें अब हम पानी ऐड करेंगे। पानी देखिए आप इतना डालिए कि दो तीन सीटी में जितना हमारी सब्जियां गल जाए बस उतना ही पानी डालना है, because यही पानी और यही सब्जियों का हम जो है इस्तेमाल करेंगे। अभी नमक को जो है सब्जियों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और कुकर की ढक्कन लगा देना है। कुकर का ढक्कन लगा के हम जो है तीन सीटियाँ ले लेंगे। दो जो है आप हाई फ्लेम पे लीजिए और एक लो फ्लेम पे पाँच मिनट पकने दीजिए, तो उससे जो है सब्जियाँ काफ़ी अच्छे तरीके से हमारी गल जाएगी। अब यहाँ पे एक कढ़ाई लेना है, उसमें ऑयल डाला है और इसमें अभी मैं डालूँगी वन टेबल स्पून के करीब लहसुन। लहसुन को इस तरीके से बारीक बारीक चॉप कर लीजिए आप। लहसुन का जब कलर चेंज हो जाए तब उसमें हम टू मीडियम साइज़ की यहाँ पे प्याज डाले हैं। प्याज को भी जो है हमें लाल कर लेना है। प्याज का जब कलर चेंज हो जाए तब हमने जो सब्जियां बॉईल करके रखी थी, ये देखिए सब्जियां जो हमने बॉईल की थी, इन सब्जियों को जो है हम प्याज के अंदर ऐड करेंगे। देखिए सारी सब्जियां डालने के बाद उसे स्पून की मदद से जो है ऐसे दब, दबा दबा के हमें सारी सब्जियों को जो है मैश कर लेना है। आपके पास मैशर हो तो आप मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। देखिए मैशर से भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैशर से भी आप जो है इस तरीके से मैश कर सकते हो, लेकिन पर्सनली मैंने जो है इन सब्जियों को चम्मच से ही मैश करके बनाया है। देखिए चम्मच की मदद से जो है ऐसे दबाना है हमें और सारी सब्जियों को जो है मैश कर लेना है दबा दबा के। वीडियो में आप देख सकते हो कि स्पून की मदद से जो है मैं दबा दबा के सब्जियों को मैश कर रही हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से करना है। अब इसमें हम जो है कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि देखिए यहाँ पे मैं one tablespoon red chilli powder डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून इसमें अब मैं कश्मीरी लाल मिर्च डालूँगी। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से जो है सब्जियों का कलर काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें हम टू टेबल स्पून bhaji मसाला ऐड करेंगे और मसालों को जो है भाजियों के अंदर मिक्स कर लेंगे। मसालों को भाजियों में मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से। देखिए यहाँ पे जो है भाजियाँ अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं मसाले। ढक्कन लगा के इसे हमें पाँच मिनट पका लेना है। क्यों? Because हमने जो मसाले अभी ऐड किए हैं, मिर्ची पाउडर और pav bhaji मसाला, वो जो है पक जाना चाहिए अच्छे से, इसमें स्मेल नहीं आनी चाहिए, इसके लिए हमने इसे ढक के पाँच मिनट पका लिया है। देखिए यहाँ पे bhaji जो है बन के तैयार है। इसे मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने निकाल लिया है bhaji को, उसके ऊपर थोड़ा बटर लगाया है और उसे पाव के साथ सर्व किया है। आप चाहो तो इसे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो। चलिए अब आपके साथ मैं अब दूसरी रेसिपी शेयर करती हूँ। ये है pattagobhi ki recipe, लेकिन खाने में ये आपको बिल्कुल भी pattagobhi नहीं लगेगी, क्योंकि जिस तरीके से हम बना रहे हैं इसका टेस्ट जो है गोश्त की तरह आता है। साथ ही मैं आपके साथ मैं कुछ ट्रिक्स भी जो है शेयर करती चलूँगी। देखिए यहाँ पे मैंने pattagobhi लिया है, उसका जो फर्स्ट लेयर है वो निकाल के अलग कर ली है। और pattagobhi लेंगे और उसे इस तरीके से हम काट लेंगे। Pattagobhi काटना एक बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट काम होता है और सबसे पहली बात तो ये है कि pattagobhi कोई घर में खाने राज़ी नहीं होते, ठीक है, क्योंकि उसका टेस्ट नहीं आता है इस वजह से, और काटना तो बहुत बड़ी मुश्किल की काम होती है। तो इसके लिए मैंने आपके लिए आसान सा तरीका लेके आई हूँ। देखिए यहाँ पे जो ग्रेटर होता है उसके अंदर एक ऐसी धार होती है चॉप की, जिससे आप जो है बटाटा कांदा वगैरह जो है गोल गोल स्लाइसेस में काट सकते हो। उसी की मदद से जो है आप ये pattagobhi को भी इस तरीके से ग्रेट कर सकते हो। देखिए कितनी बारीक ये जो है निकली है इसमें से, और ये जो है काफ़ी पाँच मिनट में आपकी सारी pattagobhi जो है कट के तैयार हो जाएगी। देखिए यहाँ पे मेरी पत्ता गोभियाँ सब मैंने उसी तरीके से काट लिया है। चलिए अब इसके लिए कुछ मसाले देख लेते हैं। तीन लहसुन लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, तीन हरी मिर्चें लिए हैं, सात से आठ काली मिर्च लिया है, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा लिया है, एक टमाटर और एक प्याज लेंगे। इन सारी चीज़ों को जो है हम मिक्सर जार में ऐड करेंगे। प्याज इस आप काट के डालिए इस तरीके से, और टमाटर भी काट के डालिए। काली मिर्च, ज़ीरा सब मिक्सर जार में डाल देंगे और इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पे पेस्ट देखिए बन के तैयार है। चलिए अब हम इसे बनाने चलते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डालिए आप।
ऑयल जब गर्म हो जाए तब हमने हमने जो पत्ता गोभियाँ काट के रखी थी उसे इसके अंदर आप ऐड कीजिए। सारी पत्ता गोभी को जो है हम डाल देंगे। ऐसे एक साथ आप मत डालिए, ऊपर से उठा उठा के डालिए because नीचे जो है पानी रह जाते हैं। अब बाउल में जो बचा हुआ पानी है वो फेंक देंगे। पत्ता गोभी को जो है हम तेल के अंदर चलाते हुए कंटिन्यूसली फ्राई कर लेंगे। देखिए पत्ता गोभी ने इतने पानी छोड़ा है, इन पानियों को हमें क्या है सुखा लेना है। ठीक है, मसाले अभी नहीं ऐड करने हैं। पहले हमें जो है इन सारे पत्ता गोभी को तेल में अच्छे तरीके से फ्राई करना है। यही इस सब्ज़ी की स्पेशलिटी है कि जो पत्ता गोभी है हमें वो अच्छे तरीके से फ्राई करना है। फ्राई करने से क्या होता है आ, कि बहुत सारे लोगों को जो है गैस हो जाती है पत्ता गोभी फ्लावर से, तो अगर आप इस तरीके से फ्राई कर लोगे पहले ऑयल में तो उससे गैस भी निकल जाती है। अब यहाँ पे मैं कुछ मेथी के दाने ले रही हूँ। मेथी के दाने हम सेम पैन में ऑयल डाला है, उसके अंदर मेथी के दाने ऐड करूँगी और जो हमने मसाले पीस के रखे थे वो ऐड करेंगे। साथ ही में मिक्सर का जार भी हम धो के इसमें अंदर पानी डाल देंगे। हाफ टेबल स्पून हल्दी डालिए, वन टेबल स्पून धनिया का पाउडर ऐड कीजिए और हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालिए। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम मसालों को भून लेते हैं। साथ ही में हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। अगर आप गरम मसाला पाउडर आपके पास ना हो तो जो हमने मसाले पीसे थे, टमाटर, लहसुन, अदरक, लहसुन, उसी में आप सारे खड़े गरम मसाले डाल के भी पीस सकते हो। देखिए इसे ढक के मैंने भुनने रखा था। जब मसाले हमारे अच्छे तरीके से भुन जाए तब उसमें हम जो पत्ता गोभी फ्राई करके रखे थे वो ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन मसालों को जो है पत्ता गोभी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस तैयार है हमारी ये सब्ज़ी। क्योंकि हमने पहले ही पत्ता गोभी को फ्राई कर लिया था तो वो ऑलमोस्ट गल गया था और हमने काफ़ी बारीक बारीक काटा है तो ये इजीली जो है गल चुकी है। अब जो है आप ये खा के टेस्ट।